कौन नहीं चाहता है कि हम अपनी उम्र से पंद्रह साल कम दिखें? पंद्रह साल क्या हमेशा हम यंग और खूबसूरत दिखें।
Do you want to know?
तो आज आप लोगों के लिए मैं एक ऐसा जेल लाई हूँ जो आपकी उम्र की, मतलब आपकी उम्र को नहीं, आपकी स्किन की एज को कम करेगा।
Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे हो गए। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज फिर आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेकर के आई हूँ। जी हाँ, और तो आज के वीडियो में आप लोग के साथ एक ऐसा जेल शेयर करूंगी जो आपकी स्किन को वाइट करेगा, ब्राइट करेगा, Spotless बनाएगा, आपके चेहरे पे एक अलग सी रंगत लाएगा और आप साथ ही आपकी एज को पंद्रह साल कम कर देगा। अगर आप अपनी एज से पंद्रह साल छोटा दिखना चाहते हो तो इसे आप अपनी रूटीन में, अपनी स्किन रूटीन में जरूर शामिल कीजिए। इसे रोजाना रात में आपको लगाना है, डे में भी लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। इससे आपकी स्किन हेल्दी रहेगी, झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी, फाइन लाइंस नहीं आएगी। उम्र के पहले आपकी त्वचा जो लूज हो चुकी है, डल सी हो गई है और आप थोड़े से बूढ़े दिखने लगे हो ना आपकी स्किन, तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी, पंद्रह साल छोटे हो जाओगे। जी हाँ, आपकी जो उम्र है वो तो बढ़ेगी पर आपकी स्किन की जो एज है ना वो रुक जाएगी, पंद्रह साल कम हो जाएगी। तो इस रेमेडी को आप बना करके स्टोर कर सकते हो। इस जेल को, को दिखाती हूँ। ये है वो जेल जिसकी मैं बात कर रही हूँ, जो आपकी एज को पंद्रह साल छोटा कर देगा। तो इसे आप बना करके स्टोर करके रख सकते हो। सर्दियों का मौसम है तो आप इसे रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हो और फ्रिज में रखना चाहते हो तो फ्रिज में भी रख सकते हो। और इसे आपको नाइट में तो लगाना ही लगाना है, डे में भी आप लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। हर टाइप के स्किन के लोग लगा सकते हैं, बट किसी किसी को सूट करेगा, किसी को नहीं, क्योंकि हर चीज़ ना सबको सूट नहीं करता, ये तो आपको पता ही है। तो यूज करने से पहले एक पैच टेस्ट जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, रसस हो रहे हैं, दाने निकल रहे हैं, इचिंग हो रही है, तो आप इसका यूज ना कीजिएगा। इस जेल को सभी यूज कर सकते हैं, बॉयज भी यूज कर सकते हैं, गर्ल्स भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। बट आपकी एज सोलह साल कंप्लीट हो गई हो। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं इस vitamin C vitamin C gel को हम कैसे बनाएंगे। वीडियो पसंद आएगा, रेमेडी पसंद आएगी, आपको मेरे वीडियो बहुत बहुत अच्छे लगते हों और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर दीजिए जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिले। चलिए फ्रेंड्स, अपनी सुंदरता को बढ़ाने के लिए, अपनी स्किन की एज को कम करने के लिए, अपनी स्किन को टाइट करने के लिए जो हम जेल बनाएंगे वो अलसी के बीजों से बनाएंगे।
और इसे हम फ्लैक्स सीड भी कहते हैं। अलसी के बीज आपकी स्किन, आपके बालों की सुंदरता को बढ़ाता है। तो ये किसी भी जनरल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। ये आपकी हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपको कमर दर्द है, वीकनेस महसूस होती है तो आप इसके लड्डू खा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ मैंने एक फ्राई पैन लिया और इसमें मैं थ्री स्पून अलसी के बीज डाल रही हूँ। क्वांटिटी आपके ऊपर है, क्योंकि मुझे जेल तो जो मैं बनाऊंगी बनाऊंगी फेस पैक में भी यूज करूँगी, तो इसका जेल मुझे थोड़ा क्वांटिटी में ज़्यादा चाहिए। और यहाँ पे मैं एक कप पानी डाली हूँ। आप देख ही रहे हो कि अलसी के बीज अच्छी तरह से डूब। अब इसके बाद आपको गैस को ऑन करके इस बर्तन को गैस के ऊपर रख देना है। दो उबाल तक इस पानी को आपको पकाना है। जब दो उबाल आएगा ना तो आपको देख देखोगे कि अलसी के बीजों से एक जेल निकलेगा और ये जो जेल है ना एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है, जो त्वचा में कोलेजन प्रोटेक्शन, नए सेल्स के निर्माण में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। आपकी स्किन हेल्दी रहती है, टाइट रहती है, एक चमक रहती है, साफ़ सुथरी आप कहोगे, कोई दाग धब्बे नहीं होते हैं और आप अपनी उम्र से पंद्रह साल कम दिखोगे। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा हेल्दी हो जाती है, सारे पोषक तत्व तो आपको आपकी स्किन को मिल जाते हैं।
अलसी के बीजों का बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट में यूज़ किया जाता है स्किन को वाइट करने के लिए और स्किन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। आपके चेहरे पे झाइयाँ हैं और डार्क स्पॉट है तो ये प्रॉब्लम ये बहुत जल्दी दूर करती है।
हाँ देखो मैंने गैस को बंद कर दिया था। पाँच मिनट के बाद इसे हल्का सा ठंडा करना है। बहुत ज़्यादा ठंडा कर दोगे तो ये जेल निकालने में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आपको छन्नी से या मलमल के कपड़े से किसी से भी आपको इसे, मैं जैसे निकाल आप इस तरह भी निकाल सकते हो। मैंने यहाँ पे एक कॉटन का रुमाल लिया है, उसमें डाल के इसे निचोड़ निचोड़ के निकालूंगी। हाथ तो जल रहे हैं, फिर भी अपनी स्किन के लिए, अपनी हेल्थ के लिए तो कुछ तो करना पड़ेगा। थोड़ी बहुत मेहनत आप कर सकते हो, जी हाँ। और इस जेल को आप निकाल के फ्रिज में स्टोर कर सकते हो, किसी एयर टाइट कंटेनर में, मतलब अच्छे से पैक करके, जिससे आपको जब भी ज़रूरत हो तो आसानी से जेल को आप ले सकते हो, अपने बालों में यूज कर सकते हो, किसी भी फेस पैक में आप यूज कर सकते हो। चावल के आटे के साथ इसे यूज करोगे तो आपकी स्किन टाइट भी होगी और आपका कलर बहुत जल्दी फेयर होता है, ठीक है। तो आप इस जेल को बना के भी रख सकते हो। तो इसीलिए मैंने क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा बनाई है, क्योंकि मुझे फेस पैक में भी इस जेल का यूज करना है। तो ये देखो मैं कितनी आराम से निकाल रही हूँ, आराम नहीं, थोड़ा सा मेहनत मेरे को लगा और ये जेल मुझे मिल गया है, ठीक है। तो चलिए बताते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स मिक्स करना है जो सर्दियों में आपकी स्किन को चमकदार बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपको लेना है ऑरेंज। ऑरेंज बहुत सारे आ रहे हैं, चीकू भी आ रहे हैं। एक ऑरेंज आता है ना बिल्कुल ऑरेंज कलर का होता है, ये देसी ऑरेंज है जिसे हम संतरा कहते हैं देसी भाषा में, ठीक है। तो आपको ऊपर वाली स्किन इसे क्रश कर लेना है, कद्दूकस कर लेना है और आपको ऊपर वाली स्किन ही लेना है, ठीक है। एक ऑरेंज की आपको ऊपर वाली स्किन लेना है। तो यहाँ देखो मैं क्रश कर रही हूँ क्योंकि ये ऑरेंज मेरे थोड़े पुराने हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है निकालने में। अगर फ्रेश ऑरेंज ला रहे हो और तुरंत ही आपने कद्दूकस करके ऊपर वाली स्किन ले लिया ना तो बड़ी आसानी से निकल आता है।
सभी जानते हो ऑरेंज में जो कि ऊपर वाली स्किन होती है, ऑरेंज पिल जो होता है वो स्किन वाइट ब्राइट में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, हर तरह के दाग धब्बों को दूर करता है। अब यहाँ देखो मैंने वन स्पून से ज़्यादा लिया था इसे क्रश करके। अब इसे हम छन्नी से छान के इसका जो रस होता है, जूस होता है, वो पानी होता है, जो भी आप बोलते हो उसे लेना है। और ये जो पानी है ना आपकी स्किन को वाइट करता है, आपकी स्किन को टाइट करता है और एक तरह से विटामिन सी सीरम जेल जो भी आप समझ सकते हो वो कह सकते हो। तो आपके स्किन पे जो दाग धब्बे हैं उसे भी ये लाइट करेगा। तो यहाँ पे देखो मैंने छन्नी से इसे छान के निकाल लिया और ये एक बड़ा स्पून होगा, एक बड़ा स्पून आपको चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बड़ा स्पून ऑरेंज के पिल से, छिलकों से ये पानी निकाल लिया है। और अब हम बनाएंगे जेल जो हमारी स्किन को वाइट भी करेगा, टाइट भी करेगा। तो जो हमने जेल निकाला था उसे हमें यहाँ पे लेना है एक बड़ा स्पून, क्वांटिटी आपके ऊपर है, आप वन वीक के लिए भी ये जेल बना के स्टोर कर सकते हो। तो इस बाउल में मैंने सबसे पहले ऑरेंज से छिलकों से जो जूस निकाला था, <laughs> पानी निकाला था, उसे ऐड करेंगे। और इसके बाद हम अलसी के बीजों से जो जेल लिया था इसे लेंगे। ये हम टू स्पून लेंगे, मतलब एक बड़ा स्पून आप समझ सकते हो, और इसे डाल के मिक्स कर लेंगे। ऑरेंज का जो पानी है ये कम ज़्यादा भी हो सकता है, अगर आपके पास थोड़ा सा ज़्यादा तो ज़्यादा भी ले सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। हर चीज़ नेचुरल है तो इसलिए स्किन को कोई भी प्रॉब्लम नहीं करेगा। बट किसी किसी की स्किन को सूट नहीं करता है। किसी को ये पंद्रह दिन में ही असर दिखाएगा, किसी को एक दिन में ही आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा एक बार के यूज़ से ही। अब यहाँ हम यहाँ डालेंगे विटामिन ई कैप्सूल, ठीक है, और ये दो विटामिन ई कैप्सूल डालेंगे। ये आपकी स्किन को हेल्दी भी बनाता है और सर्दियों में आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देगा, नमी बनाए रखेगा, ठीक है। और आप सभी जानते हो आजकल तो सभी इसका बहुत ज़्यादा यूज करते हो बालों के लिए, स्किन के लिए, हर फेस पैक में, सीरम में, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो कैप्सूल लिया, दोनों का जेल जो ऑयल है उसे निकाल के इसमें मिक्स कर लिया। अब इसे मिक्सिंग आपको बहुत अच्छे से करना है कि हर चीज़ अच्छे से मिक्स हो। तो मैंने यहाँ पे देखो थोड़ा सा बचा था उसे भी ऐड कर लिया और अच्छे से मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे हम जो ऐड करेंगे, सर्दियों का मौसम है, स्किन ड्राई ना हो, और यहाँ मैंने जो लिया है बादाम ऑयल लिया है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। बस ये जो बालों में यूज़ करते हो वो ऑयल आपको नहीं लेना है। सर्दियों में आपकी स्किन को ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बनाता है और रंगत को भी निखारता है, हर तरह के स्पॉट्स को भी ये दूर करता है। तो आप सब बहुत अच्छी तरह से जानते हो बादाम में बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो स्किन को हेल्दी बनाती है, चमकदार बनाती है, रंगत को निखारती है और सर्दियों में हमारी स्किन रूखी बेजान ना हो तो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। और ये जो हमारा विटामिन सी जेल है ना, ये बनके रेडी हो चुका है, जो आपकी पंद्रह साल एज कम करेगा। आप इसे सर्दियों में, गर्मियों में जब चाहो आप यूज कर सकते हो। अभी यहाँ पे देखो एयर टाइट कंटेनर आपको लेना है, कांच का लेना है और बिल्कुल टाइट बंद करना है, कहीं से भी हवा पास ना हो और कहीं से भी हल्का सा पानी भी इसमें टच ना हो, नहीं तो फिर आपका ये जेल दो तीन दिन में ख़राब हो सकता है, ठीक है।
और ये जेल आपकी स्किन पे ऐसी चमक लाएगा जैसे आप लगाओगे चेहरे पे ना, तभी आपको लगेगा कि आपके चेहरे पे एक पॉलिश सी हो गई है। वो किस वजह से? ऑरेंज का जो हमने पानी लिया है और ये जो जेल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे डाल लिया है। अब इसे एयर टाइट बंद करके मैं इसे फ्रिज में भी रख सकती हूँ, रूम टेम्परेचर पे भी रख सकती हूँ। तो चलो मैं फेस पे लगा के दिखाती हूँ इसे लगाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, रात में सोने के पहले लगाओगे तो बहुत ज़्यादा असर ये करेगा। आप नाइट क्रीम यूज करते हो वो आपके चेहरे पे असर नहीं कर रही, तो कुछ दिन के लिए आप नाइट क्रीम बंद करके इसे यूज करके देखो, आपकी हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को ये दूर करेगा। फेस को अच्छे से फेस वॉश कर लो पानी से, मतलब जिससे भी आप फेस को धुलते हो, जिस भी फेस वॉश से धुलने के बाद आपको इस क्रीम को लेकर के तीन मिनट तक मसाज करना है। मसाज करने में आपको थोड़ा सा टाइम देना होगा। एंटी एजिंग मसाज जैसे होती है, सर्कुलेशन मोशन में जो मसाज होती है ना, वो आपकी स्किन को टाइट करेगा। अगर आपके चेहरे पर बहुत जल्दी झुर्रियाँ आ गई हैं, फाइन लाइन दिखने लगी है, ढीली हो चुकी है, तो आपको डेली रात में मसाज करके ही सोना चाहिए। और यहाँ देखो।